हेलो फ्रेंड्स, मेरी चैनल में आपका स्वागत है। आज हम ये ब्यूटीफुल butterfly hanging सीखेंगे। और की चेन वगैरह में भी आप यूज़ कर सकते हो, गिफ्ट में, ये गिफ्ट आर्टिकल के हिसाब से भी बहुत बढ़िया है। तो चलिए, तो उसके लिए पहले मैजिक रिंग में हमें पफ स्टिच बनाना है। तो हम पफ स्टिच, मैंने ये वीडियो भी बहुत सारी शेयर की हुई है, पफ फ्लावर कैसे बनाते हैं ये। तो इसमें हमें यहाँ पे तीन चेन बनाई और फिर हमने ये एक, दो, तीन और ये चार, चार बार हमने हुक के ऊपर ये वूल को लपेटा है और यहाँ पे एक, दो, ये दो चेन ले ली। वापस सेम मैजिक रिंग में हम एक और यहाँ पे पफ बनाएंगे। ये देखिए, ये एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच बार हमने लपेटा। फर्स्ट में हमने तीन चेन ली थी, इसके लिए चार बार कराया था हमने। यहाँ पे हमने पांच बार यान को लपेटा है धागे के ऊपर, दो चेन बनाई। यहाँ पे हम तीन बनाएंगे क्योंकि ये दो और फिर वापस अभी ये दो, इस तरह से हमारा ये बनेगा। यहाँ पे हमें सर्कल नहीं बनाना है। तो ये देखिए, ये हमारा थर्ड। तो पहले हमने एक पफ, दो चेन, फिर एक पफ, फिर तीन चेन बनाई। यहाँ पे एक और ये पफ बना दिया हमने, पांच बार यान को लपेटे, दो बार चेन बनाएंगे और एक और पफ बनाएंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये इस तरह से हम, ये देखिए, ये हमने, ये जो हमारा फर्स्ट कलर है, मैंने यहाँ पे वाइट कलर लिया है। आप अपने मन चाहे पसंद से, बटरफ्लाई तो बहुत सारे कलर की होती है, तो आप कोई भी कलर ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये देखिए, ये चार यहाँ पे उसके दो दो करके पार्ट बन गए हैं। तो अब यहाँ पे ये धागे को हम काट लेंगे। ये देखिए, इसको फिनिशिंग दे देंगे। ये इस तरह से हमारा ये चार, ये हमारी पंखुड़ियाँ जो पफ है वो आ गए हैं। ये देखिए, फिनिशिंग हमने कर लिया। अभी हम एक और कलर उसको जोड़ेंगे। यहाँ पे मैंने येलो कलर ले लिया है। तो जो दो पफ के बीच की जो दो चेन की जो स्पेस मिली थी उसमें हमें यहाँ पे काम करना है। तो मैंने यहाँ पे नोट बना ली ताकि पीछे से धागा निकले ना हमारा। तीन चेन बनाई और अब यहाँ पे हमें ये पफ बनाना है। सेम एज हमने ऊपर जैसे बनाया था, ये तीन और ये चार हमने ये कर लिया। फिर एक और ये दो, दो चेन बनाएंगे, वापस सेम पफ स्टिच बनाएंगे।
फिर हम दो चेन बनाएंगे और यहाँ पे एक और बार पफ सेम लूप में, सेम जो स्पेस है उसी में हम तीन पफ बनाएंगे। ये देखिए ये हमने एक और पफ बना लिया। ये देखिए हमने ये स्पेस में हमने यहाँ पे तीन पफ बनाए हैं, एक दो और तीन। अभी यहाँ पे हम एक दो और तीन चेन बनाएंगे और जो नेक्स्ट जो हमारी लूप मिल रही है उसमें हम पफ बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे भी सेम हम ये हमने एक और पफ बना लिया और दो चेन बनाई, वापस सेम पफ स्टिच बनाएंगे और ये देखिए दो चेन बन के तीन चेन बनाई हमने यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से हमें वापस एक और डिवीज़न करना है, दो दो सेम बनाने हैं। तो ये देखिए यहाँ पे अभी वापस हम ये पफ बना लिया हमने और उसको देखिए ये दो चेन बनाई और वापस सेम दो। तो ये जो दूसरी जो हमारी लूप है उसमें हम चार पफ स्टिच बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने तीन पफ बनाए दो दो चेन के अंतर में, फिर तीन तीन चेन बनाई, फिर हमने दो पफ बनाए जिसमें हमने दो चेन का अंतर रखा, फिर हमने तीन चेन बनाई और दो पफ जो बनाए उसमें दो चेन का हमने बीच में हमने दो चेन बनाई। अब वापस ये तीन चेन बन गई। ये देखिए ये तीन चेन बनाई। अब ये हम वापस जो फोर्थ हमारी जो लूप मिल रही है उसमें आ गए। तो यहाँ पे हमें तीन पफ बनाए हैं, बनाने हैं और दो दो चेन के अंतर में बनाने हैं। दो दो चेन हम बीच में बनाएंगे। ये देखिए ये दो चेन बनाई, वापस हमने एक और पफ बनाएंगे। आप जिस तरह से आपका पतला मोटा धागा हो उस हिसाब से पफ बना सकते हैं। चार तीन पाँच इस तरह से। बहुत पतला धागा है तो पाँच बार हम धागे को हुक के ऊपर लपेटेंगे। ये देखिए हमने ये तीन बार बना लिया। तो तीन पफ दो दो चेन के अंतर में, फिर नेक्स्ट जो हमें लूप मिल रही है उसमें चार और तीन, इस तरह से ये देखिए ये हमारा हमें सेमी सर्कल मिलता जा रहा है। ये देखिए ये कट करके हमने यहाँ पे अभी तीसरा धागा ले लिया है और उसमें हम ये देखिए, ये पीछे नॉट लगा दी जिससे धागा हमारा निकले ना। तीन चेन बना ली और हम यहाँ पे वापस पफ स्टिच से ही हमारी शुरुआत करेंगे। ये स्टिच के हिसाब से हम जो दो लेयर वाले बनाते हैं उस हिसाब से यह यहाँ पे थोड़ा नया पैटर्न है हमारा, तो ये एकदम से बढ़िया लगता है। तो सिंगल उसी में और एकदम से जल्दी से बन जाता है। ये देखिए, यहाँ पे हमने तीन पफ लिए, बीच में दो दो चेन का अंतर रखा है। वापस हम यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और सेम स्टिच में तीन बार हम पफ स्टिच बनाएंगे और बीच में दो दो चेन का हम गैप रखेंगे। ये देखिए, ये दो चेन बना ली और वापस एक और बार हमने यहाँ पे एक पफ बना लेना है। तो हमारे ऊपर जो फर्स्ट लूप मिली उसमें छः पफ हो जाएंगे। पफ स्टिच ही बनाना है, ये देखिए। और जो तीन चेन, तीन जो हमने लिए थे येलो कलर से, उसमें जो बीच में जगह मिलती है, फर्स्ट में हमने छः पफ स्टिच ले लिए, जो दूसरी हमें जो मिली वहाँ पे हमें सिंगल crochet बनाना है। ये देखिए, ये सिंगल crochet हमें बनाना है। फिर जो हमें नेक्स्ट जो हमने चार जहाँ पे लिए थे पफ स्टिच, उसमें जो फर्स्ट हमें मिलेगा उसमें अभी हमें ये काम शुरू करना है। ये देखिए, यहाँ पे हम ये एक पफ स्टिच, फिर दो चेन बनाएंगे, वापस सेम प्रोसीजर, और एकदम से इजी ये बन जाने वाला फ्लावर है, सॉरी बटरफ्लाई है। और ये फ्लावर के पैटर्न में से ही ये आइडिया आया है, तो <laughs> फ्लावर ही माइंड में है मेरे। ये देखिए, यहाँ पे हमने दो तीन पफ बना लिए, फिर वापस तीन, और सेम ये देखिए यहाँ पे हमने तीन पफ बना लिए थे, तीन चेन बनाई और वापस सेम हमें उसी लूप में तीन बार और बनाने हैं पफ स्टिच। ये देखिए, दो चेन का अंतर रहेगा, दो चेन हम बीच में रखेंगे। ये देखिए, ये देखिए तो ये हमारा कॉर्नर आ गया। छः छः पफ हमने दोनों लूप में ले लिए, बीच में एक जो हमें मिल रही है वहाँ पे सिंगल crochet लिया। अभी वापस ये जो हमारा तीन आया उसमें हम सेकंड में हमें यहाँ पे सिंगल crochet बनाना है। फिर जो नेक्स्ट हमें जो गैप मिलेगी उसमें वापस तीन डबल तीन पफ स्टिच दो दो चेन के अंतर में, फिर तीन चेन, फिर वापस सेम तीन पफ दो दो चेन के अंतर में एक ही लूप में हमें लेना है। जैसे जैसे आप बनाते जाओगे एकदम से इजी से ये बनता जाएगा और जैसे ये आप ये काम आगे बढ़ता जाएगा आपको शेप भी मिलता जाएगा और आप नो डाउट <laughs> कॉन्फिडेंट हो जाओगे कि ये चलिए हमारा एक ऑब्जेक्ट बन के तैयार हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे मैंने तीन चेन ले ली, तीन पफ मैंने बना लिए। ये देखिए ये हमारा इस तरह से आ जाएगा। सेम उसी में हम ये बना लेंगे, बीच में एक सिंगल crochet आ जाएगी और जो यहाँ पे हमारी सिंगल crochet आ जाएगी और जो बाकी की जो यहाँ पे जो दो लूप में वहाँ पे तीन हम पफ बनाएंगे, फिर तीन चेन और फिर तीन पफ बनाएंगे। तो उस हिसाब से करके मैं वापस आपको बताती हूँ। ये देखिए ये हमने बना लिया पूरा, आप आराम से देख लीजिए, एकदम से इजी बन जाने वाला ये बटरफ्लाई है। यहाँ पे सिंगल crochet बना लिया हमने, फिर तीन पफ, तीन चेन, यहाँ पे मैंने दो बनाए हैं अभी और एक मैं आपको वापस करके बताती हूँ सेम उसी में। ये देखिए यहाँ पे ये हमारा लास्ट जो पफ है वो बन गया और यहाँ पे हमें तीन चेन ले लेनी है और उस इससे हम बंद करेंगे। ये देखिए एकदम से शेप आ गया है हमारा बटरफ्लाई का, एक दो और ये तीन चेन ले लेंगे और सेम उसी लूप में हम स्लिप नोट ले लेंगे और बैक साइड जाके यहाँ पे स्लिप नोट लेके उसको कट कर लेंगे। ये देखिए एकदम से बढ़िया हमारा शेप आ गया है। ये देखिए तो है ना फ्रेंड्स, एकदम इजी, एकदम से जल्दी से बन जाएगा ये और बहुत ही बढ़िया लगेगा। अभी हम यहाँ पे उसकी जो डंठल है वो बनाएंगे हम।
ये देखिए, यहाँ से हमने एक डिफरेंट कलर का ऊन ले लिया है, वूल ले लिया है और इससे हम बीच में जो हमने येलो से काम किया था वहाँ से हमें ये एक, दो, तीन, चार और ये चार चेन लेके जो ऊपर हमने जो फर्स्ट कलर वाइट कलर लिया था उसकी जो फर्स्ट लूप है जहाँ मैजिक रिंग हमारी शुरू हुई थी, तो बस वो उसमें हमें यहाँ पे उसको इंसर्ट करके ये देखिए इसको हम थोड़ा आगे कर लेते हैं, फिर फिनिशिंग भी दे देते हैं। तो ये यहाँ पे हम उसको ये देखिए ये स्लिप नोट ले लिया और फिर वापस हम यहाँ पे पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच चेन हम बना लेंगे और उसको कट कर लेंगे। हमने जब शुरू किया तब थोड़ा धागा, ये खास मैं आपको बोलना भूल गई पहले ही, हमें थोड़ा धागा, ये देखिए यहाँ पे मैंने रखा हुआ है, थोड़ा धागा एकदम से एंड से शुरू नहीं करना है, हमें थोड़ा धागा रखना है। ये देखिए यहाँ पे ये धागा हम रखेंगे तो सेम उसी सेकंड हमारी थर्ड जो चेन है जो हमने वहाँ पे फर्स्ट में ली थी, तो वहाँ से हमें शुरू करके ये यहाँ पे एक और बार यहाँ पे पाँच, तो हमारी दोनों जो उसकी टेंटेंगल निकलती है वो देखिए ये पांच हमने चेन बना ली। ये देखिए उसके एंटीना एकदम से अच्छे से तैयार हो गए, ये देखिए। और उसको अभी हम लास्ट में एकदम एंड से ही उसको कट कर लेना है, निकलने का कोई टेंशन नहीं, वूल है तो वो एकदम से टाइट हो जाता है, तो ये एकदम एंड से ही हमें उसको कट कर लेना है। ये देखिए हमारा कितना बढ़िया सा बटरफ्लाई बन के तैयार हो गया है, ये देखिए। चलिए तो अभी हम इसमें यहाँ पे लटकन लगाएंगे, उसका थोड़ा सा और डेकोरेशन करेंगे। तो लटकन के लिए मैंने यहाँ पे देखिए ये एक और पिंक में मैंने येलो और पिंक का कॉम्बिनेशन लिया है, ऑरेंज के साथ येलो लिया है। तो चलिए अभी ये देखिए यहाँ पे मैंने मैंने ये लटकन कैसे बनाते हैं वो आगे की वीडियो में भी बताया है, तो प्लीज़ चेक। तो यहाँ पे मैंने हाथ के ऊपर यहाँ पे मैंने पंद्रह बार बुल को लपेटा हुआ है तीन उंगली में, और एक आठ इंच का मैंने धागा एक और कट किया और उसको इस तरह से हमने ये अंदर से ये गांठ लगा के इसको एकदम से ये बांध लिया है, ये देखिए। और अभी हम ये बीच में ये थोड़ा टाइट कर लेंगे तो उसका पफ एकदम से बन जाएगा। फिर ये ये देखिए ये उसका एकदम से बन गया है। और अभी उसमें हम मोती से थोड़ा डेकोरेटिव कर लेंगे। तो सिंपल बड़े वाले बीड्स लिए हैं, आप जो भी लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। छोटे छोटे बटरफ्लाई भी प्लास्टिक के बहुत ही बढ़िया मिलते हैं, तो वो भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने इसका डेकोरेशन कर लिया। तो अभी उसको हम ये देखिए यहाँ पे जो हमारी ब्लू की जो एंड है उसी में से हम ये धागा को निकाल के स्लिप नोट ले लेंगे और उसको ऊपर तक ले जाएंगे हम, तो वो पता भी नहीं चलेगा। तो ये देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट करना है उसको। ये मैंने कट कर लिया और आपको बता दिया कि ये नीचे से फिनिशिंग हम अपने हिसाब से दे देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने स्लिप नोट लेके उसको लास्ट जहाँ बीड्स हमारे ख़त्म होते हैं वहाँ से मैंने ये देखिए ये कर लिया है। और ये जो धागा है उसको भी अंदर हमें ले लेना है। तो ये एकदम से बढ़िया सा ये हमारा बटरफ्लाई हैंगिंग बनके तैयार हो जाएगा। I hope मेरी ये वीडियो आपको ये पसंद आई होगी, तो आप प्लीज़ ज़रूर बनाना, किसी को गिफ्ट पे भी ये दे सकते हैं और ये की रिंग वगैरह में भी बहुत ही बढ़िया रहेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो please share, like and subscribe my channel. Thank you.